Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं सृष्टि और आज हम पढ़ने जा रहे हैं homage of our brave soldiers. इसमें से एक citation Major Padmapani Acharya का। तो चैप्टर मैंने कम्प्लीटली पढ़ाया हुआ है, क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने कराए हुए हैं, लेकिन citations को मैंने छोड़ दिया था। तो मेजर अल्बर्ट एक्का, उनका भी citation मैंने इसमें डाला हुआ है और अब हम पढ़ने वाले हैं Major Padmapani Acharya का citation. तो पहले मैं आपको एक समरी बता देती हूँ कि एक्चुअली उस दिन हुआ क्या था, आपको समझ में आ जाएगा। तो Major Padmapani Acharya के जन्मदिन से ठीक एक दिन, एक हफ्ता पहले, एक सॉरी एक हफ्ता पहले 28 जून 1999 को जो हमारी सेना थी उसको एक ऐसे बंकर पे कब्जा करना था जो दुश्मनों के क्षेत्र में था, और वो भी कोई छोटा मोटा नहीं, वो ज़बरदस्त बहुत स्ट्रांगली दुश्मनों का क्षेत्र था। तो जब ये लोग वहाँ पहुँचे तो उनके पास तोप थी, उनके पास तोप थी और उन्होंने उन तोपों से इनके ऊपर आक्रमण करना शुरू कर दिया। उससे क्या हुआ कि इनके जो इन्होंने शुरू किया, इनका जो मिशन चालू हुआ, उसमें शुरू से ही जो है कमज़ोर पड़ गए वो लोग। मतलब शुरू में ही हमला उन्होंने तोप से करना शुरू कर दिया, तो भारी संख्या में इनके जो, इनके साथ में जो Soldiers थे वो घायल हो गए। और इसके बाद जो मेजर आचार्य थे उन्होंने जो उनका मिशन था उसके लिए उन्होंने अपने आप को कमज़ोर नहीं होने दिया, वो आगे बढ़ते गए। उन्होंने कहा कि मुझे करना है। अपनी खुद की सुरक्षा की परवाह किए बगैर मेजर आचार्य ने रिजर्व प्लाटून को ले लिया और बमबारी के बीच में उनका नेतृत्व किया। उनके जो लोग थे वो बहुत गंभीर रूप से घायल हो गए थे, लेकिन फिर भी वो उन्हें लगातार एंकरेज कर रहे थे कि तुम्हें जो है जीतना है, हम जो काम करने आए हैं वो हमें करना है। काफ़ी ज़्यादा घायल होने के बाद भी वो क्रॉलिंग करते हुए यानी कि रेंगते हुए दुश्मन के बंकर तक पहुंच गए थे और वहां जाकर उन्होंने जो हाथ गोले होते हैं, जो ग्रेनेड होते हैं, वो फेंकने शुरू कर दिए थे। जब वो बहुत ही ज़्यादा गंभीर रूप से घायल हो गए, जब हिलने डुलने में भी असमर्थ होने लगे, तो उनके जो लोग थे वहाँ पे उन्होंने उनसे कहा कि तुम अब मुझे छोड़ो, तुम अपना काम करो, जाके दुश्मनों पे हमला करो, मुझे अब छोड़ दो, मेरी स्थिति बहुत ख़राब हो चुकी है। जबकि जो गोलाबारी थी वो लगातार वो जारी रख रहे थे। रात भर भीषण जो है लड़ाई चली और बटालियंस जो थी वो पूरा ऊपर तक पहुंच गई थी, ऊपर चोटी तक, और वहाँ तक उन्होंने कब्जा कर लिया, सफल रही वो इस चीज़ में। और इस तरीके से कारगिल युद्ध जो था वो जो कमज़ोर पड़ रहा था उसका रुख बदल गया। मेजर आचार्य ने इस मिशन को पूरा होने के बाद दम तोड़ दिया, मतलब वो शहीद हो गए, बस यही बहुत दुखद हुआ। Major Padmapani Acharya को उनकी उत्कृष्ट बहादुरी, अड़िग नेतृत्व और सर्वोच्च बलिदान के लिए देश के दूसरे सर्वोच्च वीरता पुरस्कार यानी महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था। उनके परिवार में उनके पिता वायुसेना के अनुभवी विंग कमांडर जगन्नाथ आचार्य, माँ श्रीमती विमला आचार्य, पत्नी श्रीमती चारुलता आचार्य और बेटी अपराजिता हैं। तो ये ये स्टोरी है, citation में इसी को दिया गया है। तो अब हम citation में पढ़ेंगे।
Citation पढ़ने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स बता देती हूँ। असाइंड का मतलब होता है सौंपा गया। फॉर्मिडेबल का मतलब होता है भयानक डर पैदा करने वाला। आर्टिलरी का मतलब होता है heavy guns moving on wheel, मतलब कि तोप। और हिंज का मतलब होता है अटेस्ट। फॉल्टर का मतलब होता है लड़खड़ाने लगना, अशक्त हो जाना। ठीक है, now will start the citation line by line. Gazette notification 17 press 2000, ये पूरा एक नंबर ऊपर दिया गया operation OP Vijay Kargil, date of award 15 अगस्त 1999। तो ये citation है, यानी कि एक तरीके से एक पत्र है जिसमें लिखा गया है Major Padmapani Acharya के बारे में, पूरी उस लड़ाई के बारे में जो उस समय हुई थी। टू राजपूताना राइफल्स पॉस्थ्यूमस, इनको मतलब मृत्यु के बाद वो ऑनर प्राप्त हुआ है। On 28 June 1999, Major Padmapani Acharya as a company commander was assigned the formidable task of captu-, capturing an enemy position which was heavily fortified. मतलब कि 28 जून 1999 को Major Padmapani Acharya को कंपनी कमांडर घोषित किया गया। एक फॉर्मिडेबल टास्क, यानी कि एक भयानक, एक डर पैदा करने वाला एक टास्क था of capturing in enemy, an enemy position, एक शत्रु वाली जगह को कैप्चर करना, यानी कि जो, अ, शत्रुओं के जो क्षेत्र में जो मतलब शत्रुओं का जो एरिया है जहाँ पर वो रहते हैं, उनका जो एरिया है उसको कैप्चर करना, विच वॉज हैवीली फोर्टिफाइड, मतलब कि जो काफ़ी दृढ़ तरीके से पूरा घिरा हुआ है, मतलब कि strongly, strongly held and covered with mines, जो माइंस से कवर्ड है, पूरी तरीके से पकड़ में है उनकी। Sweeping machine gun and artillery fire, और वहाँ पर, अ, heavily gun fires, artillery fires होते हैं तोप जो होते हैं, यानी कि फायर विथ व्हील्स, तो इस तरह की चीज़ें वहाँ पर हैं उस एरिया में जहाँ पर Major Padmapani Acharya को असाइन किया गया था कमांडर के रूप में। Success of the battalion and brigade operation hinged on the early capture of this position. तो, अ, यानी कि बटालियन की, बटालियन की success and brigade operation hinged on early capture this position, यानी कि जैसे ही उनको ये पोजीशन मिली थी ये सब काम तुरंत तभी शुरू हो गया था। However, the company attack almost faltered at the very beginning when the one minute, थोड़ा सा एक मिनट, हाँ हाँ, however, the company attack almost faltered at the very beginning when the enemy's artillery fire came down, uh, squarely on the leading platoon, inflicting large number of casualties. जब ये शुरू ही हुआ था, ये सब चीज़ें शुरू ही हुई थी, उसी दौरान उन लोगों ने जो है हमला कर दिया था, जिससे कि बहुत भारी क्षति हुई थी इन लोगों को, बहुत परेशानी इन लोगों को उठानी पड़ी थी इस वजह, वजह से। अ, फॉल्टर का मतलब होता है almost attack, the company attack almost faltered, मतलब कि वो शुरू में ही बेचारे बहुत अशक्त हो गए थे, लड़खड़ाने लगे थे। फॉल्टर का मतलब होता है कमज़ोर हो जाना, लड़खड़ाने लगना, क्योंकि उन्होंने अटैक कर दिया था।
With utter disregard to his personal safety, Major Padmapani Acharya took the reserve platoon of his company and led it through raining artillery shells. उन्होंने अपनी खुद की चिंता नहीं की और जो लड़ाई थी उस पर उन्होंने अपना कब्जा लेने की कोशिश की। मतलब कि पूरी तरीके से उन्होंने जो बमबारी था, बमबारी जो हो रही थी उसका नेतृत्व अपने हाथ में ले लिया। Even as his men were falling to the murderous enemy fire, मतलब कि उनके जो लोग थे वो मर रहे थे उनके फायर से, he continued to encourage his men, वो अपने लोगों को तब भी एनकरेज कर रहे थे। Charged at enemy up the steep rock face with his reserve platoon, मतलब कि uh, वो उनके जो लोग थे गंभीर रूप से घायल हो गए थे, लेकिन वो उन्हें तब भी प्रोत्साहित कर रहे थे और शेष जो सैनिकों के जो लोग, मतलब शेष जो सैनिक थे जो बच गए थे उनके साथ उन पर लगातार हमला कर रहे थे, उन सब चीज़ों को वो फेस कर रहे थे। Okay, unmindful of the hail
Hail, it's hail.
of bullets from the enemy's position, मतलब उनको नहीं, वो इतने ज़्यादा ज़्यादा उस चीज़ को आ, महसूस कर रहे थे, ज़्यादा सोच रहे थे कि उधर से दुश्मनों की तरफ से पूरा बुलेट्स का पूरा एक मतलब अच्छी खासी मात्रा में गोलियां चल रही हैं। Major Padmapani Acharya crawled up to the enemy position. Major Padmapani Acharya जो थे वो क्रॉल्ड अप यानी कि घसीटते हुए एनिमी पोजीशन तक पहुंच गए एंड लोब्ड ग्रेनेड्स, और वहाँ पर उन्होंने ग्रेनेड्स फेंकने शुरू किए। इन दिस डेयरिंग असॉल्ट, ये जो कर वो एक बहादुरी का काम जो वो कर रहे थे, डेयरिंग असॉल्ट माने हमला होता है। मेजर ठीक है ठीक है Major Acharya was severely injured, मतलब कि मेजर आचार्य जो थे वो बहुत सीवियरली घायल हो गए। Despite being seriously injured and unable to move, बहुत ज़्यादा इंजर्ड होने पर और मूव करने में अनेबल होने पर, he ordered his man to leave him, और उन्होंने अपने मैन जो लोग थे उन्हें ऑर्डर दिया कि वो उन्हें छोड़ दें, and charge at enemy while he continued to fire at enemy, और लगातार मतलब कि वो दुश्मनों पर गोलियां चलाते रहे। The enemy position was finally overrun and objective was captured. अब जब मतलब उन्हें सफलता मिली, जो उन्हें करना था वो उन्होंने कर लिया, उसमें उस क्षेत्र को उन्होंने कब्जा कर लिया उस पर। After after completion of the mission mission the officer however succumbed to his injuries, मतलब कि पूरा मिशन कंप्लीट होने के बाद जो वो लोग थे इंजरी के कारण उनकी हालत ख़राब हो गई। Major Padmapani Acharya displayed exceptional courage, leadership and spirit of self sacrifice in face of enemy, मतलब कि मेजर पद्मपाणि आचार्य जो थे उन्होंने दिखाया बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्शनल करेज और नेतृत्व क्षमता और स्पिरिट ऑफ सेल्फ सेक्रीफाइस, मतलब खुद को बलिदान करने की क्षमता को इन फेस ऑफ एनिमी।
Major Padmapani Acharya displayed exceptional courage, leadership and spirit of self-sacrifice in the face of enemy.
Loading.
मतलब कि मेजर पद्मपाणि आचार्य ने एक्सेप्शनल करेज दिखाया, नेतृत्व क्षमता दिखाई और अपना सेक्रीफाइस किया एनिमी के फेस पे। तो ये थी citation. Thank you so much. मैं उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। And subscribe my channel for more videos.